हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते सैटरडे और संडे के बीच में Iran ने Israel के ऊपर लगभग 300 से भी अधिक रॉकेट्स और मिसाइल्स दागे, जिसके बारे में ये कहा गया कि ऑलमोस्ट 99% जो मिसाइल्स और रॉकेट्स दागे गए थे Iran के द्वारा, उसको Israel के डिफेंस सिस्टम ने कंप्लीट तरीके से नाकाम कर दिया। इसी बीच हमारे पास ये खबर आता है कि Saudi Arabia, यूएई और भी कुछ अलग-अलग गल्फ कंट्रीज ने इंटेलिजेंस रिपोर्ट शेयर किया था Israel के साथ में। कहने का मतलब है कि Israel को पहले ही मालूम था कि Iran पॉसिबली किस टाइप का वेपन यूज करने वाला है और ऑलमोस्ट किस टाइम में अटैक करने वाला है, जिसका रिजल्ट हम देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 99% जो वेपन्स था, रॉकेट्स था, वो नाकाम कर दिए गए थे। एज एन ऑब्जर्वर हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है कि हम जियोपॉलिटिकल न्यूज को देखें और समझें कि किस तरीके से देश कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं सब बातों के बारे में जानेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अब जियोपॉलिटिकल न्यूज में क्या होता है कि अगर आप किसी एक मुद्दे को टच करते हैं तो उससे संबंधित बहुत सारे Information होते हैं। ये अभी आप जो फोटो देख रहे हैं ये पिछले साल अप्रैल के महीने का है, जहां पे चाइना Saudi Arabia और Iran के बीच में एक पीस डील करवाता है। ये न्यूज जैसे ही पब्लिक डोमेन में आता है वैसे ही चाइना का जो ग्लोबल कद था वो काफी बढ़ जाता है, और उसके साथ US के बारे में ये कहा जाना शुरू हो जाता है कि US का हेजिमनी या उसका कंट्रोल दुनिया के ऊपर कम हो रहा है। लेकिन उस वक्त भी बहुत सारे ऐसे एक्सपर्ट्स थे जिनका ये मानना था कि आप जितना मर्जी उतना पीस डील करवा लें Iran और Saudi Arabia के बीच में, लेकिन दोनों देशों के बीच में जो रिलेशन है वो कभी भी अच्छा नहीं होंगे। अब जिन लोगों को मिडिल ईस्ट क्राइसिस के बारे में नहीं पता उनको ये शायद लग सकता है कि Saudi Arabia और Iran के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है इसका बेस रिलीजन है। तो एक बात मैं बहुत ही साफ कर दूं कि Saudi Arabia और Iran के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है, जो विवाद है, ये सिर्फ और सिर्फ एक पॉलिटिकल विवाद है जहां पे दोनों देश अपने आप को मुस्लिम कंट्रीज का लीडर प्रेजेंट करना चाहते हैं और रिलीजन का इस्तेमाल सिर्फ किया जाता है अपने प्रॉफिट, अपने मकसद को साधने के लिए। ये हमारे सामने मिडिल ईस्ट का मैप है जहां पे हम देख सकते हैं ये Iran है और ये Israel है। किसी भी तरीके से अगर Iran को Israel के ऊपर अटैक करना पड़ेगा, डायरेक्ट अटैक, तो उसे कहीं ना कहीं इराक को कन्विंस करना पड़ेगा, उसे सीरिया को कन्विंस करना पड़ेगा, उसे लेबनान को कन्विंस करना पड़ेगा। इनकेस अगर Iran इराक को, सीरिया को, लेबनान को या इनफैक्ट जॉर्डन को अगर वो कन्विंस नहीं करता है तो डायरेक्टली फिर Iran के जो दुश्मनी है वो इन सब देशों के साथ बढ़ जाएंगे। या तो फिर Iran के पास दूसरा ऑप्शन ये होता है कि वो लेबनान में जो हिजबुल्लाह है उसे सपोर्ट करे, यमन में जो हाउती है उसे सपोर्ट करे, जिसे कि नॉर्मली हम कहते हैं प्रॉक्सी वॉर। तो जो बीते सैटरडे और संडे के बीच में जो अटैक किया गया Iran के द्वारा Israel के ऊपर, तो कहीं ना कहीं Iran को, सीरिया को, लेबनान को, इराक को, इन सभी को बताना था कि वो अटैक करना चाहते हैं Israel के ऊपर। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि ऑलमोस्ट इन सभी देशों को अटैक का टाइमिंग ऑलमोस्ट मालूम पड़ जाता है और वो information as it is Israel के साथ शेयर कर दिया जाता है। ये article है टाइम्स ऑफ Israel का, अगर आपके पास वक्त है तो आप खुद भी जाके इस article को पढ़ सकते हैं, जहां पे बहुत ही स्पष्ट और साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि Gulf States including Saudi Arabia provided intelligence on Iran attack. पहले भी ये माना जाता था और आज भी ये माना जाता है, प्रॉपर इंटेलिजेंस गैदरिंग हो तो आप किसी भी अटैक को नाकाम कर सकते हैं, जिसको कि हम देख सकते हैं कि किस तरीके से Israel ने Iran के अटैक को डिफ्यूज किया। अब यहाँ पे मेरा कहने का कहीं से कोई मतलब नहीं है कि Saudi Arabia सही है या गलत है, या Iran ने जो किया वो सही था, या, या Israel जो कर रहा है वो सही है या गलत है। As an Indian, as an observer, हम सिर्फ इस न्यूज़ को देख रहे हैं और समझ रहे हैं कि किस तरीके से देश बोलते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं। बीते कुछ सालों से Israel का air defence सिस्टम बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है और उसके बारे में बढ़ चढ़कर कुछ इस तरीके से दिखाया जाता है कि ये बहुत ही ज़्यादा एक सक्सेसफुल डिफेंस सिस्टम है। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि air defence सिस्टम आने वाले कुछ दिनों में बहुत ज़्यादा बिकने वाले हैं। तो इससे एक चीज़ हमें समझ में आता है कि अगर कहीं पे भी वॉर होता है तो जो आर्म्स एमुनेशन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होते हैं उनको डेफिनेटली फायदा होता है। टाइम्स ऑफ Israel के हिसाब से Wall Street Journal में एक रिपोर्ट छपता है जहां पे ये बताया जाता है कि ऑलमोस्ट यूएई हो गया या US हो गया, इजिप्ट हो गया, ये लोग बढ़ चढ़कर Israel के, Israel के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं और उसी कोऑर्डिनेशन का नतीजा होता है कि Iran जो अटैक करता है Israel के ऊपर, उसके अटैक को कंप्लीट तरीके से नाकाम कर दिया जाता है। उसके बाद Saudi Arabia का जो डिफेंस सिस्टम है वो बहुत हद तक बढ़ चढ़कर US के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इसलिए भी हार्डली कोई ऐसा Information आता है या स्टेटमेंट आता है जहां पे Saudi Arabia US के खिलाफ कुछ कहता है। और उसके अलावा भी अगर आप लोगों ने एक चीज नोटिस किया होगा तो जो लेटेस्ट एस्केलेशन है हमास और Israel के बीच में लगभग लगभग ये छह महीने से ऊपर होने वाला है। इस पूरे छह महीना में Saudi Arabia या यूएई कुछ भी नहीं कह रहा है, ऑलमोस्ट अपने पोजीशन ऑफ न्यूट्रलिटी को वो मेंटेन किया हुआ है। चाहे आप जॉर्डन की बात करें, चाहे आप यूएई की बात करें, चाहे आप ओमान की बातें करें, तो ये सब देश कहते कुछ और है। कहने का मतलब है कि ये स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से देते हैं कि ये Israel के खिलाफ में है और पैलेस्टीन का जो कॉज है उसके साथ खड़े हैं। लेकिन इस अटैक में ये देखा गया है कि जॉर्डन ने भी Israel को काफी इंपॉर्टेंट इंटेलिजेंस शेयरिंग किए थे। इसका एक और साफ स्पष्ट मतलब एज एन इंडियन हमें समझ में आना चाहिए कि अगर आपका देश स्ट्रांग नहीं है, अगर आपके पास पर्याप्त डिफेंस सिस्टम नहीं है, तो शायद कोई भी देश आपको सपोर्ट नहीं करना चाहेगा। और वहीं पे अगर आपके देश की इकॉनमी अच्छी है, आपका एक्सपोर्ट काफ़ी अच्छा है, तो जाने अनजाने में देश आपको सपोर्ट करते ही करते हैं। इस केस में भी हम देख सकते हैं कि क्योंकि US एक बहुत बड़ा सिंगल मोस्ट रीजन हम कह सकते हैं Israel के सपोर्ट के पीछे, क्योंकि US के पास वेपन्स काफ़ी अच्छे हैं, उनकी इकॉनमी स्ट्रांग है, दुनिया भर में लगभग हम कह सकते हैं कि 80 से भी अधिक देशों में उनका मिलिट्री बेस है। तो कहीं ना कहीं Saudi Arabia हो गया, या जॉर्डन हो गया, इनको इन अ वे कुछ सिक्योरिटी एश्योरेंस मिलता है यूएसए से। चाहे वो अरब मिलिट्रीज हो गए, चाहे उनके इंटेलिजेंस हो गए, सभी को इन्हें बढ़ चढ़कर जो मिसाइल्स या रॉकेट्स दागे गए थे Iran के द्वारा, उन सभी को इंटरसेप्ट किया गया और कहीं ना कहीं जॉर्डन अपना एयर स्पेस को यूज करने के लिए देता है US के हिसाब से। उसी बीच ये भी देखा गया है कि इनिशियली बहुत सारे जो अरबिक नेशंस थे वो ये चाहते थे कि वो Israel और Iran के वॉर में ना पड़े, लेकिन किसी भी तरीके से यूएसए Israel उनको कन्विंस करता है और एज अ रिजल्ट ये होता है कि जो अरबिक नेशंस हैं, खास करके Saudi Arabia, जॉर्डन, यूएई, ये सारे Information को पास करते हैं। लेकिन जो वहाँ के कॉमन सिविलियंस है, कहने का मतलब है चाहे वो Saudi Arabia के हो, चाहे वो यूएई के हो, चाहे वो जॉर्डन के हो, उनका जो सपोर्ट या उनका जो सिंपैथी है वो पैलेस्टीनियन लोगों के साथ में है। तो कहने का मतलब है कि जब से Israel और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ तब से हम देख सकते हैं कि इसका असर भारत में भी पड़ा है। और कहीं ना कहीं अगर आपको रिएक्शन चेक करना है तो आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के कमेंट सेक्शन में आप जाके देख सकते हैं किस तरीके से लोग आपस में एक दूसरे को अब्यूज करते हैं। कहने का यहाँ पे ये मतलब है कि गवर्नमेंट का सपोर्ट किसी और को है, कॉमन सिविलियंस का सपोर्ट किसी और को है और सभी देश अपने अपने हिसाब से काम कर रहे हैं। किसी भी देश का जो रिएक्शन है या एक्शन है वो इमोशनल बेसिस पे तो बिल्कुल भी नहीं है। इसी रिपोर्ट में अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किस तरीके से Saudi Arabia और यूएई ने गुपचुप तरीके से Information शेयर किए और जॉर्डन बढ़ चढ़कर US और अदर कंट्रीज के जो वॉर प्लेन है उसको अपने एयर स्पेस यूज करने दिया गया। तो कहने का मतलब है कि अगर आप अपने एयर स्पेस को यूज करने के लिए देते हैं तो कहीं ना कहीं आप Israel को सपोर्ट कर रहे हैं और आप Iran को अपोज कर रहे हैं। अब क्योंकि जैसे मैंने मैप में अभी समझाया था कि अगर Iran को डायरेक्टली Israel के ऊपर अटैक करना पड़ेगा तो उसे कहीं ना कहीं कम से कम चार पांच कंट्रीज को उसे बताना ही पड़ेगा इन एडवांस में। एज ए रिजल्ट क्या होता है कि जब Iran ने यह डिक्लेयर किया था कि वो Israel के ऊपर अटैक करेगा तो उसने ये Information Saudi Arabia के साथ और भी अलग अलग गल्फ कंट्रीज को शेयर किया था। तो ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से Iran ने Information को शेयर किया उस सारे Information को गल्फ कंट्रीज और UAE, Saudi Arabia as it is Israel और US को पास ऑन कर देते हैं। कहने का मतलब है कि ऑलमोस्ट Israel को पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ मालूम था कि इस, कि Iran क्या करने वाला है। तो कोई भी समझ सकता है कि अगर एक तरफ एक देश और दूसरी तरफ अगर UAE, Saudi Arabia, Britain, Israel, USA है तो कहीं ना कहीं जो अटैक होगा उस, उसको नाकाम करने का जो चांसेस है वो काफी आगे बढ़ जाता है। तो in a way as an Indian कुछ सवाल है जो हमें अपने आप से पूछना चाहिए, वो ये है कि क्या अगर कल को किसी भी देश से अगर लड़ाई होता है भारत का तो क्या हमें इस हद तक सपोर्ट मिलेगा, और अगर नहीं मिलेगा तो उसके लिए हमारा प्रिपरेशन क्या है। और उससे भी कहीं इंपॉर्टेंट चीज ये है कि भारत में जो लोग Israel और पैलेस्टीन को सपोर्ट या अपोज कर रहे हैं वो इन सब न्यूज को पढ़ें और जानें कि किस तरीके से जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं उनका ही सपोर्ट अपने अपने बेनिफिट के हिसाब से है। तो भारत में अगर हम Israel और हमास या Israel या Iran के मुद्दे को अगर हम बहुत ही पर्सनल लेवल पे ले जाएंगे तो इससे डेफिनेटली Iran या Israel को तो कोई बेनिफिट नहीं पहुंचेगा, लेकिन इंडिया एज एन कंट्री ये ज़रूर कमज़ोर होगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.